फिल्म डायरेक्टर के बारे में अक्सर ये कहा जाता है कि वो बस एक सीट पे बैठकर एक्शन और कट बोलता है, लेकिन असल में उसकी जिम्मेदारी इससे भी कहीं ज्यादा होती है। फिल्म डायरेक्टर क्या-क्या करता है, उसको किन-किन बातों का पता होना चाहिए, बताऊंगा आज के फिल्मी फंडे में। Hello friends, welcome to Filmy Funday, Join Films Academy, the practical film school. मैं हूं आपका अपना Virendra Rathore और आप देख रहे हैं बॉलीवुड का Google join films YouTube channel. Bollywood का गूगल इसलिए कि यहां पर आपको फिल्म इंडस्ट्री से रिलेटेड जितने भी प्रोफेशन होते हैं सब के लिए एक प्लेलिस्ट मिलती है, डेडिकेटेड वीडियो मिलते हैं जिसमें मैं आपको जानकारी देता हूं। मेरे साथ साथ बहुत सारे सेलिब्रिटीज भी अपना एक्सपीरियंस शेयर करते हैं। तो आज मैं बताने वाला हूं कि डायरेक्शन में क्या-क्या बातों की जरूरत होती है। अगर आप डायरेक्टर बनना चाहते हैं तो ये वीडियो आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। डायरेक्टर को किन-किन बातों का ध्यान रखना चाहिए। डायरेक्टर को कैप्टन ऑफ द शिप कहा जाता है, मतलब फिल्म की शुरुआत से लेकर अंत तक, उसके रिलीज तक डायरेक्टर को बहुत सारे डिपार्टमेंट में काम करना पड़ता है। उसको टेक्निकल नॉलेज होना चाहिए, उसको क्रिएटिव नॉलेज होना चाहिए। तो मैं एक एक करके पॉइंटर्स में आपको बताना शुरू करता हूं कि किन-किन बातों पर आपको ध्यान देना है। डायरेक्टर फिल्म को डायरेक्ट करता है। अगर आसान भाषा में समझें तो स्क्रिप्ट राइटर फिल्म का स्क्रिप्ट लिखने के बाद प्रोडक्शन को दे देता है और डायरेक्टर उस स्क्रिप्ट के हिसाब से सीन की इमेजिनेशन करता है और फिर उस इमेजिनेशन को फिल्म मेकिंग टीम की मदद से एक फिल्म के रूप में तैयार करता है। डायरेक्टर फिल्म मेकिंग के सभी डिपार्टमेंट की देखरेख करता है। फिल्म मेकिंग के अलग-अलग प्रोसेस के लिए अलग-अलग डिपार्टमेंट बनाए जाते हैं और उन सारे डिपार्टमेंट के लोग जो जिस तरह के भी काम के लिए रिस्पॉन्सिबल होते हैं वो सही काम कर रहे हैं या नहीं, उसको भी मॉनिटरिंग करना सिर्फ और सिर्फ डायरेक्टर का काम होता है। फिल्म मेकिंग एक पूरी प्रोसेस का काम होता है और एक डायरेक्टर स्टार्ट से लेकर एंड तक उससे जुड़ा होता है। सबसे पहला स्टेप होता है स्टोरी डेवलपमेंट। इसे इस तरह से देख सकते हैं कि जो भी स्टोरी है, कहानी है, उसके ऊपर जो ऊपरी तरह से रिसर्च करनी होती है डिटेल में, उसको कहते हैं स्टोरी डेवलपमेंट। फिल्म मेकिंग के इसी स्टेप में यह निर्णय हो जाता है कि फिल्म में किस स्टार एक्टर को लेना है, फिल्म का बजट क्या होगा, फिल्म रिलीज कैसे होगी, किस प्लेटफॉर्म पे होगी, ऑनलाइन होगी, ऑफलाइन होगी, ये सभी चीजों के ऊपर चर्चा और निर्णय फिल्म मेकिंग के डेवलपमेंट के प्रोसेस में हो जाता है। डेवलपमेंट के बाद फिल्म का प्री प्रोडक्शन शुरू होता है। एक फिल्म डायरेक्टर इस प्रोसेस में भी पूरी तरह से इन्वॉल्व होता है। प्री प्रोडक्शन क्या होता है इसे भी समझ लेते हैं। प्री प्रोडक्शन में फिल्म की फाइनल स्क्रिप्ट लॉक हो जाती है, बजट फाइनल किया जाता है, कास्ट एंड क्रू को हायर किया जाता है, स्टोरी बोर्ड बनाया जाता है, कैमरा इक्विपमेंट फाइनल किए जाते हैं और लोकेशन को खोजा जाता है। प्री प्रोडक्शन के दौरान writer, director, DOP, art team और बाकी डिपार्टमेंट के लोग स्क्रिप्ट रीडिंग भी करते हैं और उस हिसाब से आगे की प्लानिंग करते हैं। अब आते हैं बजट पर। जैसे ही आपकी स्क्रिप्ट लॉक हो गई, लोकेशन लॉक हो गई, तो आपको बजट भी लॉक करना होता है। बजट मतलब कि फिल्म बजट बहुत ही इंपॉर्टेंट सेगमेंट होता है फिल्म मेकिंग के प्रोसेस में। फिल्म का बजट कितना होगा इसका डिसीजन तो प्रोड्यूसर ही लेते हैं, लेकिन उस बजट में फिल्म को कैसे बनाना है ये काम एक डायरेक्टर की जिम्मेदारी होता है। इसके साथ ही एक्टर्स की कास्टिंग होती है, फिल्म के क्रू मेंबर्स फाइनल किए जाते हैं, camera person, light artist, set artist, makeup artist, costume artist, इन सभी को फाइनल किया जाता है।
इसके साथ ही इक्विपमेंट जैसे कि कैमरा, लाइट और कौन-कौन सी प्रॉप्स फिल्म के अंदर इस्तेमाल होगी, उनकी भी लिस्ट तैयार की जाती है। और डायरेक्टर अपनी पसंद के हिसाब से अपनी टीम को चुनता है। जो बड़े डायरेक्टर होते हैं उनकी टीम तो पहले से ही बनी होती है। इसके बाद फिल्म के स्क्रिप्ट में क्या-क्या लोकेशन है, उस तरह की लोकेशन को ढूंढा जाता है। डायरेक्टर लोकेशन पर जाकर रैकी करता है कि कौन सा सीन कहां पर शूट किया जाएगा और फिर फिल्म का स्टोरी बोर्ड बनाया जाता है। स्टोरी बोर्ड कैसे बनाया जाता है, इस पर मैंने एक डिटेल वीडियो बनाया है, थंबनेल शेयर कर रहा हूं, उसको जरूर देखिएगा, आपको बहुत अच्छी इंफॉर्मेशन मिलेगी। इसके बाद फिल्म की शेड्यूलिंग की जाती है कि किस तारीख को कौन सा सीन कहां पर शूट होगा। तो देखा आपने प्री प्रोडक्शन में कितने सारे काम होते हैं। इन कामों करने के लिए बहुत सारे डिपार्टमेंट होते हैं, उन सबको मॉनिटर करता है एक डायरेक्टर। अब जैसे ही प्री प्रोडक्शन खत्म हुआ तो शुरुआत होती है शूटिंग की, जिसको कि हम बोलते हैं प्रोडक्शन। यहां पर एक डायरेक्टर की जिम्मेदारी और बढ़ जाती है। ऐसा कह सकते हैं कि यहां पर एक डायरेक्टर पूरी कमान अपने कंधे पर ले लेता है। प्रोडक्शन मतलब स्क्रिप्ट को कैमरा में कैप्चर करना, यानी फिल्म की शूटिंग करना। यदि प्री प्रोडक्शन में अच्छे से तैयारी की जाती है, पेपर वर्क एकदम सॉलिड है, तो शूट के समय बिल्कुल भी दिक्कत नहीं होती। इसलिए फिल्म के प्री प्रोडक्शन को अच्छे से करना चाहिए। प्रोडक्शन के अंदर फिल्म का सेट तैयार किया जाता है और फिर फिल्म की शूटिंग की जाती है। प्रोडक्शन डिपार्टमेंट के अंदर actor, director, cinematographer, film crew, lighting artist, makeup artist, ये सभी लोग और डायरेक्टर पूरी प्रोसेस की मॉनिटरिंग करते हैं। एक डायरेक्टर के लिए सबसे अहम काम यही है कि स्क्रिप्ट के अनुसार वो किस तरह का शॉट डिजाइन करता है, कौन सा शॉट किस एंगल से किस मूवमेंट के साथ लेना है, ये सब एक डायरेक्टर डिसाइड करता है। और एक डायरेक्टर को इन सब कैमरा शॉट्स, कैमरा एंगल और कैमरा मूवमेंट के बारे में ना सिर्फ पता होना चाहिए, बल्कि इसके पीछे की साइंस और साइकोलॉजी भी पता होना चाहिए कि कब कौन सा कैसे शॉट लेना है। Camera shot, camera angle, camera movement पर मैंने तीनों चीज़ों पे अलग-अलग डिटेल वीडियो बनाए, थंबनेल शेयर कर रहा हूं, उनको जरूर देखिएगा, आपको बहुत अच्छी इंफॉर्मेशन मिलेगी। अगर आप वाकई प्रैक्टिकली फिल्म मेकिंग सीखना चाहते हैं तो JoinFilms Academy में practical film making course available है, वो भी बहुत ही अफोर्डेबल फीस में, जिसका कॉन्सेप्ट ही है कि learn film making while making a film. आपको इतनी अफोर्डेबल प्राइस में इतना प्रैक्टिकल कोर्स कहीं पर भी देखने को भी नहीं मिलेगा। तो अगर वाकई फिल्म मेकर बनना चाहते हैं, डायरेक्टर बनना चाहते हैं, तो एक बार सपोर्ट टीम से बात जरूर कीजिए। स्क्रीन पर मैंने नंबर शेयर किया हुआ है। शॉट डिजाइन के बाद एक्टर्स किस तरह से परफॉर्म करेंगे ये भी डायरेक्टर तय करता है। और एक डायरेक्टर के ऊपर सबसे बड़ी जो जिम्मेदारी होती है वही होती है कि जो भी तय बजट है उसमें ही वो शूटिंग डेज कंप्लीट करे और पूरी की पूरी फिल्म को कंप्लीट करे। फिल्म की शूटिंग के बाद ज़्यादातर लोगों का काम खत्म हो जाता है, लेकिन एक डायरेक्टर के लिए पोस्ट प्रोडक्शन का काम भी इंपॉर्टेंट होता है। डायरेक्टर भले ही टेक्निकली कुछ ना करे, लेकिन जो कुछ भी होता है वो उसके विजन के हिसाब से होता है और जिसे एक डायरेक्टर ही मॉनिटर करता है। तो पहले समझ लेते हैं कि पोस्ट प्रोडक्शन में क्या-क्या होता है। पोस्ट प्रोडक्शन में फिल्म की editing, colour grading, dubbing, sound, background music, foley आदि का काम किया जाता है। अगर कुछ वीएफएक्स इस्तेमाल करना हो तो वो भी पोस्ट प्रोडक्शन में ही होता है। ये सब चीज़ें फिल्म के डायरेक्टर की देखरेख में की जाती हैं। डायरेक्टर को क्या चीज़ कैसी चाहिए वह सभी डिपार्टमेंट के लोगों के साथ डिस्कस करके काम करवाता है। मतलब एक डायरेक्टर को एडिटिंग का सेंस होना भी बहुत ज़रूरी है। साथ ही फिल्म में कैसा कलर टोन रखना है, कैसा बैकग्राउंड म्यूजिक होगा, इन सब चीज़ों को पहले से ही पता होता है और वह उसी हिसाब से एडिटर, म्यूजिक डायरेक्टर से काम करवाता है। साथ ही अगर वीएफएक्स का काम करना है तो डायरेक्टर को उसके बारे में भी जानकारी होनी चाहिए, तभी वह कोई सीन उस हिसाब से शूट करेगा और वीएफएक्स आर्टिस्ट पोस्ट प्रोडक्शन में डायरेक्टर की इमेजिनेशन के हिसाब से वीएफएक्स के काम को स्क्रीन पर ले आएगा। तो कहने का मतलब है कि एक डायरेक्टर राइटिंग से लेकर शूटिंग, कैमरा, एडिटिंग, म्यूजिक सभी की जानकारी उसको होनी चाहिए, तभी वह अपने विजन को पूरी तरह से पर्दे पर देख पाएगा। फिल्म डायरेक्टर बनने के लिए फिल्म के बारे में नॉलेज होनी चाहिए और फिल्म के सारे डिपार्टमेंट के बारे में, प्रोसेस के बारे में भी पता होना चाहिए, तभी आप एक सफल डायरेक्टर बन सकते हैं। डायरेक्टर को ज़्यादा से ज़्यादा फिल्में देखना चाहिए, क्योंकि डायरेक्टर को अगर जितनी ज़्यादा नॉलेज होगी अलग-अलग भाषाओं की और देशों की फिल्में देखेंगे, उतना आप अच्छा ऑब्जर्व कर सकते हैं। डायरेक्टर बनने के लिए management, team work, communication skill, imagination power, इन सभी चीज़ों का भी पता होना बहुत ज़रूरी है। देखिए, सबसे बड़ी बात जो आपको समझनी वो ये कि ये जो फिल्म मेकिंग है ना, कोई एकदम सटीक या फिक्स टेक्निक नहीं है। हर डायरेक्टर का अपना इमेजिनेशन होता है, अपना नज़रिया होता है, वो उसी हिसाब से फिल्म बनाता है। और बस आपको ये समझना है कि जो भी मैं कहानी ले रहा हूँ वो मेरे हिसाब से बेस्ट होनी चाहिए, मैं उसमें कंफर्टेबल होना चाहिए, और जो भी सीन मैं शूट कर रहा हूँ वो बेस्ट होना चाहिए, परफॉर्मेंस बेस्ट होनी चाहिए, कॉस्ट्यूम बेस्ट होना चाहिए, मेकअप बेस्ट होना चाहिए। मतलब अगर सारे डिपार्टमेंट की आपने जो बेस्ट चीज़ें हैं वो निकाल ली तो आपकी फिल्म ऑटोमेटिकली बेस्ट बन जाएगी। इसलिए बोलते हैं कि अगर आपको फिल्म डायरेक्टर बनना है तो आपको प्रैक्टिकल एक्सपीरियंस ज़रूर लेना चाहिए, और उसी वजह से हमने JoinFilms Academy में प्रैक्टिकल फिल्म मेकिंग कोर्स शुरू किया है, जिसके बारे में आप पता कर सकते हैं। आप अपनी शॉर्ट फिल्म से भी ये चेक कर सकते हैं कि आपके अंदर कितना सेंस है एक फिल्म बनाने का, और जिस तरह से मैंने बताया है कई जगह पे, कई वीडियोज़ में, आप मोबाइल से ही शॉर्ट फिल्म बनाना शुरू कर दीजिए। अगर इसके अलावा भी आप इस करियर के बारे में कोई बात जानना चाहते हैं, गाइडेंस चाहते हैं, तो उसके लिए सपोर्ट टीम से बात कर सकते हैं। आई होप कि ये वीडियो आपको पसंद आया होगा, आपको बहुत सारी नॉलेज मिली होगी। इसको शेयर जरूर कीजिएगा, लाइक जरूर कीजिएगा, और किस तरह के टेक्निकल वीडियो देखना चाहते हैं मुझे कमेंट करके जरूर बताइए। हमारी JoinFilms की पूरी की पूरी टीम बहुत मेहनत से आपके लिए नॉलेज लेकर आती है, वीडियो बनाती है, तो लाइक जरूर कीजिएगा। और इस मेहनत के बने हुए वीडियो को प्यार से देखने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया। अगले वीडियो में फिर से मिलेंगे, तब तक के लिए देखते रहिए, सीखते रहिए, जमे रहिए। All the very best.
I can, I will join films someday. मन में है विश्वास, पूरा है विश्वास, हम करेंगे JoinFilms एक दिन।